हे गाइस, क्या हाल चाल आप सबके। My name is Gv Singh, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूं लेकर इंग्लिश की स्ट्रेटजी फॉर SSC CGL 2019। आपने भाई बहुत ज़्यादा सुना होगा कि बहुत सारे लोग ना ऐसी ऐसी स्ट्रेटजीज देते हैं कि जो आप एक बार सुनेंगे लेकिन उसके बाद कभी आपके काम नहीं आएगी वो स्ट्रेटजी। मतलब मैं आपको दुनिया की सबसे घटिया स्ट्रेटजी जो होती है ना उसके बारे में बताता हूँ कि वो सबसे घटिया स्ट्रेटजी कौन सी होती है, टाइम बेस्ड स्ट्रेटजी। मैं ये नहीं कहता कि टाइम ज़रूरी नहीं है, टाइम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन अगर आप अभी इस वक्त टाइम बेस्ड स्ट्रेटजी पे काम कर रहे हैं, टाइम बेस्ड मतलब कि आज के दिन में मेरे को ये करना है, कल के दिन में ये करना है, मतलब जो डे वाइज स्ट्रेटजी है ना, कि <clears throat> उस पे अगर आप अमल कर रहे हैं ना इस वक्त तो बहुत गलत है, क्योंकि वो स्ट्रेटजी अगर रिवीजन के टाइम पे आप करेंगे तब तो वो सबसे बढ़िया स्ट्रेटजी है, लेकिन अगर आप अपना सिलेबस कंप्लीट करने के लिए उस स्ट्रेटजी को फॉलो करेंगे तो वो बहुत गलत स्ट्रेटजी है। उसका रीजन ये है कि आप अगर आज के डे में कोई काम नहीं कंप्लीट कर पाए ना तो आप डिप्रेशन में आना शुरू कर देंगे, फिर आपसे होगा ही नहीं, वो रूटीन आप बना ही नहीं पाएंगे। आप कभी भी ऑब्जर्व करके देख लेना, आप एक दिन बनाएंगे, दो दिन बनाएंगे, तीसरे दिन नहीं बनेगा वो रूटीन, ठीक है। इसीलिए मैं आपको उसके लिए बताऊंगा कि आप टारगेट बेस्ड स्ट्रेटजी पे वर्क कीजिए इस वक्त, रिवीजन के टाइम पे करेंगे टाइम बेस्ड पे। टारगेट बेस्ड बोले तो है वो भी एक तरह से टाइम ही है, लेकिन वो लॉन्ग टाइम हो गया एक तरह से, यानी कि पूरे वीक की स्ट्रेटजी होगी। अभी यहाँ पे मैं जो बताऊंगा आपको, मेरे को कुछ लिखने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे मैथ्स की स्ट्रेटजी में लिख के बता दूंगा, यहाँ पे लिखने की इसलिए जरूरत नहीं क्योंकि इंग्लिश के पेपर में नहीं हम कभी लिखते यार कुछ, वहां पे सीधा टिक मारते हैं, तो उसकी स्ट्रेटजी में क्यों लिखना है। तो सीधी सी बात यह है कि टाइम बेस्ड स्ट्रेटजी यहाँ पे कौन से वाली होने वाली है, लॉन्ग टाइम वाली, यानी कि टारगेट बेस्ड स्ट्रेटजी, जिसको बोलेंगे कि मंडे से लेकर सैटरडे तक आपको जो करना है उसकी कंप्लीट प्लानिंग आपको कर लेनी है, ठीक है। वो कर लेनी है संडे को भी, भाई मेरे को मंडे से लेकर सैटरडे तक 6 दिन मेरे को ये काम करना है, ठीक है। अब उसमें क्या करना है, इंग्लिश के बारे में पहले बात करेंगे, मैथ्स की अलग से बनाएंगे। <clears throat> English के अंदर आपको क्या करना है, पूरे हफ्ते में जो जो टॉपिक्स करने हैं आप लिख लीजिए कॉपी के अंदर कि कैसे आपको करना है। आपको 200 वोकैब करनी है पूरे वीक के अंदर, बोल रहा हूं मैं, एक दिन के अंदर नहीं बोल रहा हूं, है ना। आप एक दिन में कर सकते हैं, एक दिन में कर लीजिए। पूरे वीक में आपको 200 वोकैब करनी है, ठीक है। एक पूरा ग्रामर का चैप्टर करना है, अगर नाउन है तो पूरा हफ्ते के अंदर नाउन कंप्लीट कर देना, अगर प्रोनाउन है तो पूरा प्रोनाउन कंप्लीट कर देना है, ठीक है। इस तरह से आपको ग्रामर करनी है पूरे वीक में। अगर आप 2 चैप्टर करना चाहते हैं तो मत कीजिए, सिर्फ एक ही चैप्टर करना है। अगर आपका टाइम बच भी जाता है तो भी मत कीजिए, आप जिस तरह से मैं बता रहा हूँ वो चीज़ फॉलो कीजिए। पूरे एक मंथ के बाद आपको फर्क दिखाई देगा कि आप इस वक्त किस लेवल पे आ गए हैं। इसको कहते हैं होलिस्टिक स्ट्रेटजी, ठीक है। आपको क्या करना है, अभी एक पूरा ग्रामर का चैप्टर करना है, 200 वोकैब करनी है। तीसरा आपको क्या करना है, 8 RC करने हैं। RC बोले तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, है ना। और चौथा जो आपको करना है वो करना है 8 क्लोज टेस्ट। ये जो RC और क्लोज टेस्ट है ना भाई, ये इतना ज़्यादा टाइम आपका कंज्यूम नहीं करेंगे, क्योंकि एक कॉम्प्रिहेंशन आपको पता है SSC का जो कॉम्प्रिहेंशन होता है 5 से 10 मिनट हार्डली लगते हैं, और 8 करने हैं तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम 80 मिनट लगेंगे, इससे ज़्यादा लगने नहीं चाहिए आपको। अगर इससे ज़्यादा लगेंगे तो फिर आपकी रीडिंग स्किल इंप्रूव करने की ज़रूरत है। उसी के अंदर आपको पता लग जाए कि आपको रीडिंग इंप्रूव करनी है या आप वोकैब आपको इंप्रूव करनी है। मतलब ये पूरे का पूरा एक तरह से जिम हो गई है कि आपने लेग्स भी लगा ली, बाइसेप्स भी, ट्राइसेप्स भी, है ना, एब्स भी लगा ली, आपको पता लग गया कि कौन से वीक एरियाज हैं, वहां पे आप इजीली वर्क कर पाएंगे, है ना। और इसके अलावा वोकैब के अंदर देखिए मैं आपको बताता हूँ कि बहुत सारे लोगों को वोकैब में बड़ी दिक्कत आती है कि कैसे करना है। वोकैब देखो, सोर्सेज के लिए एक अलग वीडियो रहेगी, बुक्स के लिए। वोकैब कैसे करनी है, वोकैब आपको अब मैं अभी निकालनी पड़ेगी मेरे को अपनी किताब, अगर मैं वो दिखाता आपको तो जो प्रीवियस ईयर मैंने की थी उसके अंदर मैंने वोकैब के जो 4-4 ऑप्शन भी थे ना उनके आगे भी मैंने हिंदी में लिख लिया था भाई कि इसका मतलब क्या होता है, क्योंकि मैं हूँ थोड़ा वोकैब के मामले में मेरे को ना यार इंग्लिश टू हिंदी ज़्यादा बेटर लगती है ना, इंग्लिश टू इंग्लिश की मेरे को आदत नहीं है वोकैब के अंदर, इंग्लिश टू हिंदी की आदत है। तो मैंने क्या करता था, मैं साइड में अपने फ़ोन के अंदर डिक्शनरी खोली, भाई जो 4 वो वर्ड है उनका भी मीनिंग लिख लेता था यार, वो पता उसी के साथ आपका रिदम बन जाएगा। और मैं बता रहा हूँ आपको 200-200 300-300 वोकैब एक बारी में बैठ के भी कर देते थे, क्योंकि वो ना रिदम बन जाता था कि हाँ इसका वर्ड का मीनिंग ये है, इसका ये है, बस वो लिखते जाते हैं साथ ही साथ उसको समझते जाते हैं। तो ऐसे करना है आपको। और एक बात बताऊं, अगर आप वोकैब कुछ ऐसी चीज़ है कि हो सकता है आप डेली बेसिस पे प्लानिंग कर रहे हो कि मैं 20-25 मिनट एक दिन में करूंगा, अगर ऐसा कर रहे हैं तो आपको एक दिन जो रखना है ना, संडे का दिन, संडे के दिन आपको बैठ के वो सारी की सारी वोकैब को रिवाइज करना है, 200 के 200 वोकैब को, है ना। वो हो सकता है 1 घंटे में करो, आप 2 घंटे में करो, लेकिन करना है उसको। वोकैब को अगर आप रिवाइज कर लेंगे ना, संडे का दिन इसीलिए फ्री रखा है कि जो चीज़ें आपकी छूट रही हैं या कुछ ऐसा उसका मेकअप करने के लिए और एक मॉक देने के लिए, ये 2 काम ही आपको संडे को करने हैं और इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। पूरे हफ्ते में जो किया है उसको रिवाइज करना है। कहीं हो सकता है मैथ्स में लूप होल हो, कहीं कुछ, कहीं भी हो सकता है, पूरे वीक में आपको संडे के अंदर वो सारे का सारा मेकअप कर लेना है, है ना। तो इस तरह से अगर आप अपनी स्ट्रेटजी रखने वाले हैं तो डेफिनेटली आप बहुत अच्छा कर जाएंगे उसके अंदर। इसके अलावा इडियम फ्रेजेस की मैं बात करूँ ना और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की, तो ये ऐसी चीज़ है कि आप डेली बेसिस पे मत करना इसको। मैं बता रहा हूँ आपको, आप 2 दिन बैठना है ना, एक बार में ही आपको पूरा रिदम बन जाएगा। और मैं गारंटी के तौर पे बोल रहा हूँ कि 2-3 दिन के अंदर ही आप सारे का सारा कर देंगे इडियम फ्रेजेस। जब भी आपको टाइम लगेगा ना बीच में, या जैसे ही आपको लगेगा कि मेरा मैथ्स ऑलमोस्ट ओवर होने वाला है या जैसे भी, तो उस टाइम पे आप क्या कर सकते हैं, 1 या 2 या 3 दिन इसमें दे सकते हैं पूरे के पूरे डेडिकेशन के साथ। और 2-3 दिन कुछ और ना करके सीधा इडियम फ्रेजेस करेंगे ना, 2-3 दिन में खत्म हो जाएंगे वो इतने सारे, है ना। तो आपको बहुत ज़्यादा भी करने की जरूरत नहीं है। ये भी मैं आपको बता दूं, vocab, idiom phrases, one word substitution, ये टोटल लगभग आप देखेंगे प्रीवियस ईयर में 1000 1000 है। अगर उतने आपने कर लिए लगभग 4 से 5 हज़ार हो गया, है ना। तो इससे ज़्यादा आपके माइंड नहीं रिटेन कर पाएगा, ये मैं गारंटीड तौर पर आपको बता रहा हूँ। ये 4 से 5 हज़ार आपने करके रिवाइज कर लिया ना, बस इतना ही मोर देन सफिशिएंट होगा, क्योंकि इंग्लिश का पेपर अब वैसा नहीं है जैसा हम सोचते हैं। इंग्लिश का पेपर बहुत आसान लेवल का है और वो अगर ये कर लिए तो ऑप्शन एलिमिनेशन से सारे के सारे हो जाते हैं, कोई दिक्कत ही नहीं आती है उसके अंदर, ठीक है।
और आरसी और क्लोज टेस्ट में बता दूं कि वो ज़रूरी नहीं कि आपसे सारे के सारे सही ही हों, क्योंकि क्लोज टेस्ट है जो और उसके अंदर बहुत सारी वोकैब यूज़ हो सकती है, है ना, ईडियम फ्रेजेस यूज़ हो सकते हैं, तो वो देखना पड़ेगा, फ्रेजल वर्ब्स यूज़ हो सकती हैं। और ये लेवल पे डिपेंड करेगा कि कैसे कैसे लेवल के आप टॉपिक कर रहे हैं उसके अंदर। और इसके बाद अगर आरसी की बात करें तो अगर इन्फ्रेंशियल है तो उसमें हो सकता है कि आपसे इजीली ना हो पाए। हालांकि एसएससी में अगर 4-5 कॉम्प्रिहेंशन आ रहे तो एक आएगा इन्फ्रेंशियल, वो भी हल्का लेवल का इन्फ्रेंशियल, ऐसा नहीं है कि बैंक या कैट लेवल का आ गया, है ना। तो वो आपको इस हिसाब से सेग्रीगेट करके करना है, ऐसा नहीं कि सारे के सारे फैक्चुअली कर लिए, आपको इन्फ्रेंशियल भी करने हैं। अगर हफ्ते में आप कर रहे हैं तो 2 इन्फ्रेंशियल या 3 इन्फ्रेंशियल कर सकते हैं, बाकी 4 या 5 आप फैक्चुअल कर सकते हैं, तो वो आपको देखना पड़ेगा, है ना। बाकी वो बुक्स वगैरह का मैं एक अलग वीडियो में आपको बता दूंगा कि कैसे वो चीज़ आपको किस सोर्स से करनी है, ठीक है। तो ये जो स्ट्रेटजी है वीकली वाली स्ट्रेटजी है, सबसे बेस्ट स्ट्रेटजी है अभी के लिए, इससे बेटर कोई नहीं हो सकता। और इस स्ट्रेटजी में मैंने ये आपको नहीं बताया कि आपको पर डे क्या करना है, क्योंकि उससे क्या है कि आप अपनी प्लानिंग कभी नहीं कर पाएंगे। अगर पूरे हफ्ते की बता दिया तो पूरे वीक की प्लानिंग आप इजीली कर पाएंगे कि अगर आज मेरा कुछ छूट गया तो मैं कल को उसको कवर अप कर लूंगा, और हो सकता है पूरे हफ्ते में मेरा कुछ ऐसा टॉपिक छूट गया उसको मैं संडे को मेकअप कर लूंगा, लेकिन करना है संडे तक मेकअप, क्योंकि अगले हफ्ते की स्ट्रेटजी तभी बना पाओगे ना, अगर पिछले हफ्ते में लटके रहोगे तो फिर अगले की नहीं बनेगी, समझिए। तो ये वाली स्ट्रेटजी फॉलो कीजिए, डेफिनेटली मैं गारंटीड तौर पर बता रहा हूँ, मैंने खुद ने यही फॉलो की थी और एक वीक के अंदर अंदर, सॉरी एक मंथ के अंदर अंदर आपको उसका इफेक्ट देखने को मिलेगा, ठीक है जी। और इसके बाद मैं मैथ्स की कर लूँगा आपके साथ डिस्कस, तो अभी के लिए इतना ही। और डिस्क्रिप्शन में देख लेना, बहुत सारे ज़बरदस्त वीडियोस के आपको लिंक मिल जाएंगे जो आपके काम किए हैं, डेफिनेटली आपको मज़ा आएगा वो देख के और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, तो वो डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना। तब तक के लिए okay guys, bye bye, take care, see you, और लाइक कर देना वीडियो को निकम्मो।